बाई जब का अलो दोस्तों मैं सी उधर पांड़े इस एक छावित सौरव क्लासेस की तरफ से आज शूर से आपके सामने हाजी रहें आज हम लोग कल तक बहुत धर्म हमारा खतम हो चुका था तो आज हम चर्चा करेंगे उसकी प्रस्नोतरियों के बारे में प्रस्नोतर उतना ही जरूरी है जितना की कहानियां या तत्या क्योंकि प्रस्नोतर के माध्यम से आप एक ही नजर में पूरा का पूरा जो भी चैप्टर के बारे में चर्चा होती है पूरी की पूरी जानकारी आपके आँखों के सामने गुजरती है और आपके दिमाग में पूरा का पूरा सेट हो जाता कुछ प्रस्नोतर लिखे गए बोड पे और कुछ प्रस्नोतर हम theoretical तरीके से आपको चर्चा करा देंगे जववानी भासा में तो दिखाते हैं प्रस्न आज का कल बाद्धम खतम हो गया था और जैसा कि हर चैप्टर के बाद हम लोग उसके प्रस्नोतर बारे में चर्चा करते हैं तो आज का यहीं पर सुरू करते हैं पहला सिधात किस गोत्र के थे और किस वंस के थे तो आपको बताये थे इनके गोत्र के बारे में कहानी कि इनका जो गोत्र था वो गौतम गोत्र था और इसी गोत्र के कारण इनका नाम गौतम बुद्ध पड़ा था तो गौतम गोत्र था एंड साक्यवांस ठीक है गौतम बुद्ध का जनाम कहां और कभ हुआ था कब हुआ था पांत्सो तीरसा तीरसा पूर्व कहां हुआ था कपिल वास्तु ठीक है ग्रेत्याक के सब्वें उनकी उम्र क्या थी आपको बताये थे 29 साल उम्र थी ठीक है और भी चीज़ें यहीं पर बताता है उसके यक 6 साल बाद उनको ग्यान की प्राप्ती हो गई और 35 साल उसके प्लस 45 साल तक उन्होंने ग्यान का वितरण किया और पहला उब्देश जाके सारनात में दिया उसी में 4 आरे सत्य बताये थे दुख है, दुख का कारण होता है, दुख निरोथ संभावा है, दुख निरोथ कैसे किया जा सकता है, ठीक है, ग्रित्या की घटना क्या कहलाती है, चार सब्दावलियां थी, ग्रित्या की घटना क्या कहलाती है, महानिभिस्क्रमाण, इनके प्रतम और दूसरे गुरु कौन थे? प्रतम गुरु इनके थे, जब ये ज्ञान प्राप्ति के लिए घर त्या गये तो ये सबसे पहले कहा गये थे? वैसाली, वैसाली में इनके प्रतम गुरु मिले अलार कलाम फिर वहां से ये गए राजग्री राजग्रिम इनको दूसरे और इनके गुरु मिले जी से कहते हैं इसका नाम है रुद्रक राम पुत्रम ठीक है बुद्ध को ज्यान की प्राप्ति कहां किस दिन और किस नदीव विर्ख्ष के समीप हुआ ठीक है तो बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति पहला प्रस्ट कहा हुआ था उसको गया लिख सकते हैं या वरतमान का बोध गया किस दिन एक ही दिन में सारा बुद्ध का जो भी महत्तोपूर्ण काम हो एक ही दिन हुए किस नदी तो निरंजना व्रिक्ष कौन सा था पीपल बताया थे पीपल की नीचे इनको ग्यान की प्राप्ति भी थे बुद्ध की मिर्त्यू कहां किस दिन किस रिक्ष के नीचे वह कब हुई थी मिर्त्यू कहां हुई थी बताये थे आपको कुसी नगार आज का कुसी नगार उत्तरप्रदेश में गोरकपूर के पास कहां हो गया किस दिन हुआ था वही दिन आपको एक ही है इसी दिन ज्यान की प्राप्ति इसी दिन मिर्त्यू भी हुए थी और इसी दिन पैदा भी हुए थी वैसाक पुनीमा कि सुरिक्स के नीचे तो मिर्त्यू इनकी बरगत के नीचे हुए थी जिसके नीचे जैन, जो महावीर स्वामी थे, उनको ज्ञान की प्राप्ति जहां पर हुई थी, वहीं पेंकि मित्यू हुई थी, कब हुई थी मित्यू, तो जब पहला समेल अनुआ था बहुत धर्म का, अगला प्रस्ना है कि मित्यू को बहुत धर्मे क्या खा गया है, मुक् मतलब प्रसनों तरी काराने का अगर आपको चीजों को समझाया ना ठीक है बस चीजों को इसे लिखके देना होता तो तो लिखके भेजी देते आपको लेकिन समझाना है थोड़ा सा ट्रिक आपके दिमाग में बैठा रहा है क्योंकि अभी चार चीजें हैं तो अभी आपको लग रहा होगा कि नहीं नहीं सब तो बढ़ियां है याद हो जाएगा लेकिन अज़े जब बड़ा सलेवस कवर करेंगे तो आपको कंफ्यूजन होना सुरू हो जाएगा फिलाल बुद्ध ने बहुत संग की अस्थापना कहां की थी तो अब को बताये थे सारानाथ में आगर पूछे बहुत संग की लोकेशन के तो स्वार नाती बोलेंगे वो जो भिछूरी संग के बारे में बताए थे ठेक है वो मुख्य नहीं है मुख्य यही है विछू संग बुद्ध का सरवाधिक लोग प्रिय कौन सा था सिस्य आनन्द इनी के करने पर भिछूरी संग की अस्थापना की गई थी कहां इस्काश अजया में तो बंबा गोपा भदक च्छना किसे कहते थे बुद्ध की पतनी थी इनका नाम क्या था यह सॉधरा बहुत देसाइद किस भासा में थी या यह भी हो सकता है जो बुद्ध थे वो किस भासा में ग्यान देते थे पाली भासा में ठीक है यह बारा प्रस्ण उत्तर फिर से एक बार बता देते हैं सिधार्थ किस गोतर के थे, किस वंस के थे, तो सिधार्थ जो है गौतम गोतर के थे और वंस उनका साक्यमस था गोतम बुद्ध का जनम कहा और कब हुआ था, 536 इसापुर कपिल वस्तू में हुआ था ग्रेतियाक के समय उम्र क्या थी, 29 वर्ष थी, उसके 6 साल बाद ग्यान की प्रातिवी और उसके 45 साल तक ग्यान बाटते रहे ग्यान का प्रचार पसार करते रहे और ग्यान में क्या बताते थे, नैदिक्ता वा जीवान सम्मंदी बाते बताते थे रहलाम केाउảं और इसी के पहलाल में बता देते हैं वह कौण से द्रिष थे ठीक है को यो द्रिष से कौन से थे तो उसको देख के बुद्ध जी का हिव्क च меня ब्रएपका했는데 रहा अब की ऊपको गळ्यार नहीं कि और समसी ів ओर भर मेंतले हुग करना पड़ा पहला बूढ़ा देखे, बूढ़े रहोगे अगर, तो रोगी जरूर होगे, अगर रोगी रहोगे तो ज्यादा दिन तक तो नहीं जी पाएंगे, मिर्तियू अवस्य होगी, और उसके बाद एक प्रसन चित सन्यासी। इनके घोडे का नाम पूछा जाता है, सार्थी का नाम पूछा जाता है, तो इनके घोडे का नाम क्या था? कंधक, और जो सार्थी उसका नाम था? छंदक, छंदक है और कहीं-कहीं उसको चिन्ना भी नाम बोलता है, तो कैसे आपको याद कराए थे? कंधा जिसका कंधा है, व वो सार्थी है, तो चंदक और कंदक, या कंदक पर चंदक, इनके प्रथम गुरु वो दूसरे गुरु कौन थे, प्रथम अलार कलाम, अब माली ये परिक्षा में दे दिया, प्रथम गुरु उसमें रुद्रख, राम, पुत्रम भी दे दिया, तो आपको कैसे पैचाना होग वहिए इनके गुरु थे, ठीक है, ये बुद्ध थे, बी को किसने घ्यान दिया, एं ने घ्यान दिया, अलार कलाम, ठीक, ये समझ में आ गया होगा उमीद है, दूसरे रुद्रख, राम, पुत्रम, ठीक है, बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहां, किस दिन, किस तो पहले वो अस्थान गया था जब इनको ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो बहुत गया हो गया वो विरिक्ष जो था पीपल का उसको बहुत ही विरिक्ष की नाम से भी जानते है और दिन वैसाक पुर्णीमा के दिन के इनका जन्म हुआ इनको ज्ञान की प्राप्ति भी इन क्षेनगर में मिल्ती हुई मल गरज के मुख्या थे चुंद के वहजर का मातर भोजन कि देख रोगत मं थे मतलब तक तत्त है जो निया हो चीजे जो आपको भ्रा시य लगते हैं पता था कि उसमें विसाइ ठीक है कोई आसी कितथथे जो नया नया हो या कुछ ऐसी चीजे जो आपको थोड़ा सा हट के लगते हैं तो उसको आदमी मेमेराइस करने में आसानी हो जाती है तो इसलिए ऐसी यह बताना बहुत जरूर ही होता है तो कुसी नगर में वहां से गए यह कुसी नगर कुसी नगर में बरगत के पेड़ के नीचे इनकी मिर्ति हो गई 483 इसापुर में और तभी जो है पहला बहुत संगीती हुआ था ठीक है बुद्ध ने बुद्ध संग की अस्थापना कहा की थी पहला है मिर्तियों को बहुत धर्म में कहा का गया था निर्वाड ठीक है निर्वाड मतलब मोक्ष होता है बुद्ध धर्म के हिसाब से बुद्ध ने बहुत संग की अस्थापना कहा की थी जीवन में सुख की प्राप्ति के लिए तो उसी साब से आनंद, ठीक है बिंबा गोपा, भदकच्छना किसी करते थे, बुध की पतनी का नाम या सोदरा था उन incubator, अनिको बिंबा गोपा, भदकच्छना करते या बुद्ध अपना ग्यान वाहत हैं और भी प्रस्ण है ये ये कुछ ऐसे प्रस्ण है जो हमारे बौर्ड पर आजाते हैं तो उनको सीधे कर सकते हैं अभी देखे जैसे हमने इनके जो भी संगीतियां हुई थी बौत ढर्म के उसके बारए में तो चार्चा आई नहीं किया तो अभी चीज़ें बची है उसके बारे में आपसे चर्चा करता है कि उमीद है अगर आप प्रस्णोतरियों से मुह मूरते हैं आपको लगता है कि यह सब बोरिंग है तो फिर यकीनन आप कई बार इतियास पढ़ेंगे सौट्रिक मत अपनाईए ठीक है सौट्रिक तब अपनाईए जब लॉंग टर्म में पढ़ चुक्या अगर आप सोचेंगे स्टार्टिंग सौट्रिक से करेंगे और आप इतियास कार बन जाएंगे या फिर आपको इतियास याद रने वाला तो यह आपकी भूल है या प्राथम सम्मेलन कभ हुआ था प्राथम सम्मेलन लिखे लेता है ठीक है प्राशन प्राथम सम्मेलन कभ हुआ कहां हुआ सासक कौन था उस समयन और अध्यक्ष कौन था एंड अट लास्ट कारे क्या क्या हुए थे ठीक है कब हुआ तो पहले जब उद्धु जी मरे तभी उनका पहला बॉद्ध सम्मेलन लिखा चारसो तीरासी इसा पूर्वा ठीक है सासक कौन थे कभ के बाद कहां राजग्री में हुआ सासक कौन थे अजार सत्रो अध्यक्ष कौन थे महाकस्या कार क्या हुए थे विना पिटा का और सुद्ध पिटा की रचना आपको बता थे विना पिटा की रचना अनंद और सुद्ध पिटा की रचना उपाली के दवरा हुए थी ठीक है सुद्ध पिटा की रचना आनंद के दवरा हुए थी और विना पिटा की रचना उपाली के दवरा हुए थी ठीक है जो सुद्ध पिटा की रचना अनंद थे बुड के प्रीचेस से थे अब पूछा जाएगा कि कौन साएसा सम्मेलन था जिसमें बहुत भीक्षूओं को असो爗ा निकाल दिया गया था तो कहन्यों के अनुसार अब अगर आप कहानियाग याद करेंगे तो आप क्रास कोशिनिंग से मार देंगे कि कौन ऐसा सासक था जो बहुत विच्छों को निकाला था असोक निकाले थे तो पहले में आजाद सत्रू फिर काला सोक असोक फिर कनिस्क थे तो असोक तीसरे में थे तो लाजमी है तीसरे वाले में यह बहुत विच्छों को निकाला गया था और उसी में अभिधाम में पिटक की रह चना भी थी ठीक और उसके बाद दूसरे में फूट पड़ी थी चौथे में बटवारा हो गया था तो कौन से में बटवारा हो गया था चौथे में हीन यान और महायान हीन यान वाले वो थे जो अस्थवीरवाद यानि लिख देता है दो भाग में जब दूसरे में फूर पड़ी तो दो में पड़ी अस्थवीरवाद और महासांधि अस्थवीरवाद है वो थे जो पुरानी परमपराओं को लेके चलना चाहते थे सारी बुद्ध की बातों को ही लेके चलना चाहते थे ये समयानुसार परिवर्तन चाहते थे अस्थवीरवाद और महासांधि तो ये जो अस्थवीरवाद वाले थे यही बाद में चलके हीन यान हो गए और ये महासांधिक महायान में ठीक है लिखते थे महायान ठीक है अस्थवीरवाद वाले बाद में चलके हीन यान हो गए महासांधिक वाले महायान हो गए चीजों को बार-बार-बार पढ़ते रहा किजिए क्योंकि अगर आप पढ़ेंगे नहीं, चीजों को बार-बार तो आपको याद नहीं होगा और फिर आप यह ने बहुत सकते हैं, अक्सर आप लोगों को बोलते सुनने होगे कि मेरा यह subject weak है असल में हमारे सब्चेक्ट में होता आप करने चलिए अर्गर आप सरका इनोकरी की तयारी करने शब्चा करना अपढसे,icionगर ना रहें तो जो जरूवत है उसको पढ़ते रहा कीजिए तो यह मोस्ली प्रस्ट जो थे वह खतम हो गए है चौथा वाला तो आहां सुरी फिर से चारो आपको एक बार रिपीट करा देते हैं कौन-कौन कब हुआ था सारे बादे समयने लिखवा देता है ऐसा करता है एक पूरा डीट ठीक है दोस्तों देखते हैं पहला कब हुआ था सौटकट में लिखेंगे चार सो तिरासी इसा पूरा कहा हुआ राज ग्रेल राजा कौन थे अजयात सात्रो अध्यक्ष कौन थे महा कस्यापक काम क्या हुआ सुत्थ पिटक सुत्थ एंड विने पिटक की रचना ये दोनों सहाईत थे तो टिक अगला एक जयक्ष सौ सालवाद तीन सौ तिरासी इसा पूरा राजा सौरी जगा वैसाली राजा कला सौख अध्यक्ष सारो कामिनी इसमें क्या हुआ पूट पड़ी अस्थविरवाद और महासाध्य ये अभी जस्ट बताये फिर दोसो इक्यामन इसा पूरो ये दोसो इक्यामन वाला आपको कहीं कहीं दोसो पाश्पन होगा लेकिन जहां तक हमारे जानकारी में है तो दोसो इक्यामन ज्यादा प्रमारी ये कहा हुआ था पाटली पुत्र काला सोख के बाद असोख अध्यक्ष कौन थे मोगली पुत्त तीस और इसमें क्या हुआ था अभी धम अपिटक की राचना और क्या हुआ साथ हजार निकाले गए कौन बहुत बिच्छो असोख ने निकाला था ताकि फूट ना पड़े फिर सव इसमी ठीक है ध्यान दीजेगा यह इसमी है पाटली पुत्र के बाद कहां पर पहुँच गया कस्मी इद इस्पेसिफाई करें तो कुंडलवन असोख के बाद कौन आ गया अब कनीशक मोगली पुत्र इसमें दो लोग थे एक थे अध्याच एक थे उपाध्याच यह थे वसुमित्र यह थे अस्वगोस यह पूसकता है कि कौन सा एक बहुत संगीती था जिसमें उपाध्याच भी थे यह उपाध्याच कौन थे अस्वगोस इसमें क्या हो गया बटवारा हो गया कि यह हो गया आपका चारों चार सो तीरासी तीन सो तीरासी चार तीन दो एक ट्रिक के लिए याद करना और जहां तक प्यास कीजिए कि कम स्कम दो से तीन बार आप वीडियो को देखिए तभी आपको याद होने वाला है ठीक है सोट्रिक मत अपनाईए ठीक है सोट्रिक अपनाएंगे कई साल तैयारी करेंगे और ऐसे यानंतिकाल तक चलता रहेगा हर बार जब आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा कि आप भोल गाए अगर आप चाहते हैं कि आपको में महराज रहे सारे की सारी चीजे तो फिर आप कहानियों और तत्यों को साथ में लेके चलिए और सबसे बड़ी बात सीमित सलेबस लेके चलिए अब यह नहीं कि आप बैटरेंट काई पांच नंबर बेटे जाए इतियास का तो आप चलिए उठाके लेके आए किसी की किताब UPSC लेवल किया के पढ़ लीजिए ठीक यह मोस्टली एक्जाम के लिए एनफ है ठीक है और सबसे बड़ी बात यह आपको कहानिया यह जो है यह आपके दिमाग में यह सेट अप करा देगी कि कोई भी जैसे बहुत धर्म है अभी या मुगल सामराज्य है या कोई जो भी चैप्टर है वो चैप्टर आखिरकार उस कल से हम लोग पढ़ेंगे मौरे सामराज के बारे में बहुत ही इंट्रेस्टिंग चैप्टर है जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे चंदर गुप्त मौरे असोग बिंदु सार के बारे में पढ़ेंगे तो तयार रहेए नई रोचक कहानियों और तथ्यों के साथ फिर से मिलेंगे अगले लेक्चर में जैहन दोस्तों